बनुसरातन धर्म कीजै श्री राम कृष्णा भगवान कीजै श्री शंकर भगवान कीजै श्री रक्ष्मी नारायर भगवान कीजै जग्नमे मैया कीजै सद्गुद तेमु राम महराज कीजै सद्गुद सर्वारन महराज कीजै सद्गुद शंती प्रकाश महराज कीजै सद्गुद हरी रास राम महराज कीजै सर्वसंतन कीजै प्रेम प्रकाश मंदर कीजै अम्राफर दर्वार कीजै गुरु महराज गरी बन जो ओ नजरदारे निमान जो दया पाले धकिज पढ़ दो क्यामु पाप अत्भारी उम्र वैरत वै सारी विजी चादर शरम वारी दया पाले धकिज पढ़ दो गुरु महराज गरी बन जो दया पाले धकिज पर दो शरण पालक पिरन कोई जो कजाएं पूरो बिर्द पहजो सचा सत्गुर अची मुईचो दया पाले धक्ज पढ़ दो गुरु माराज गरी बन जो दया पाले धक्ज पर्दो शडे साथी सभै साई पियुसत्म हिजे शरण माही धक्ण गुरु देव तू आही धक्ण गुरु देव तू आही धया पाले धक्ज पढ़ दो गुरु माराज गरी बन जो दया पाले धक्ज पढ़ दो कठन टे उसमो आही वसीलो तो बिना नाही अटन टेउं समो आहे वसिलो तो बिना नाहे गुरुदु खदर्द सब लाहे गुरुदु खदर्द सब लाहे दया पाले धक्ज पढ़ दो गुरु महारा जगरी बन जो दया पाले धक्ज पढ़ दो अरत कंसो वजन ज्यारः गुरु महारा जगरी बन जो दया पाले धक्ज पढ़ दो नजर धारे निमान जो दया पाले धक्ज पढ़ दो प्रार्थना के सुन्दर भजन में गुरु माहराज जी अपनी अमृत्म इवाणी में प्रार्थना कर रहे हैं विंती कर रहे हैं कि ए गुर्देव मैं गरीब अधीन अनाथ हूँ आप करपा करके मेरे उपर दया का हाथ रखें और पर्दे के अंदर मुझे रखें मेरी लज्जा रखें अपने शरम की चादर में मुझे रखें मेरा आप के स्वा कोई दूसरा नहीं निमान माना मेरा कोई दूसरा जिसका मैं मान करूँ कुछ भी मेरे पास नहीं आप दया करके पड़दा ढखें कयामू पाप अतभारी उमर वैरत वई सारी मेरा पूरा जीवन पाप मैं रहा है आयू गर्थ चली गई संसार के पीछे भागते विजही चादर शरमवारी दया पाले धक्ज पड़दो शरम की जादर मेरे उपर डालके लज्जा मेरी रखें किरपा करें शरण पालक परण तेंजो कजैंपूरो बिर्द पहंजो आपका जो बिर्द है परण है वो है शरण पालक शरण में आईवों की आप रख्षा करते हैं ये अपने परण को आप पाले सचा सदगुर अची मजो दया पाले धक्ज पड़दो किरपा करके विपत्ती के काल में आप आकर के मेरे दुख कष्टों को दूर करें अपने पड़दे के अंदर मुझ को ढगें चड़े साथी सभैसाई पिरस त्यंजे शरण माई सब सहारे आश्रे साथी संबंदी छोड़के मैंने आप की शरण ली है दूसरा कोई मुझे सहारा नहीं तुम लग मेरो आसरो तुम लग मेरी दौड़ जैसे काग जहाज पे सूज़त ठोर ना जिस परकार से जहाज के पंची को समद्र के अंदर जहाज जाने के बाद दूसरा कोई ठोर ठिकाना नहीं इधर उदर उड़के फिर जहाज पर आता है उसी परकार से मुझे भी कोई दूसरा आपके सिवा ठोर ठिकाना नहीं सब को छोड़के मैंने आपकी शर्ण ली है आप ढखन है ढखने वाले है किरपा करके मुझे को ढखें कठन टेउ समुआ है वसीलो तो बिना नहीं समय बहुत विक्राल है कठन समय है कोई किसी का साथ निभाने वाला नहीं आपके सिवा कोई दूसरा सहारा नहीं मेरे सब दुख दर्द कष्ट विगनों को दूर करके मुझे आप ढखें गुरू दुख दर्द सब लाए दया पाले ढखज पढ़ दो तो इस प्रातना के भजन में गुर्देव के पावन चर्णों में विंती की गई है अमरा पुरबाणी पड़तू प्रेमी प्रेमसा पाय सुमत संतोश ए खिमियाजी खाणी भर्यल जह में भावजी रस्वारू हानी वचन हंडाये पाय पद पूरण निर्बानी अंग संग थे सानी हर हंद तोसा सत गुरू महमा आवे अंत सत गुरते मुरामजी महमा आवे अंत ठायो जग कल्यानले प्रेम प्रकाशी पंथ अनभे पाणिय सारचो प्रेम प्रकाशी ग्रंथ पाई सगे नपार को महमा आहे अनंत भगतन ले भगवन्त आयो मानश रूप में तत गुरते मुराम के है उपकार अनंत दिया मुलक जगत को श्री प्रेम प्रकाशी ग्रंथ दूबत जीव अपार है भवसंद है बेंथ सेत बनाया ताहे पर प्रेम प्रकाशी ग्रंथ सद वारी जाओं सद वारी पर बलहार जिस वारी पर बैठ के ग्रंथ रचा सुखकार वारी मर्थन जानिये वारी अम्रत धार वारी पर वारी बनी ग्रंथ हुआ साकार सागर मन्थन से मिला अम्रत घट सुखराश उर मन्थन से प्रगटिया ग्रंथ प्रेम प्रकाश अंध तमस का दीप लव जो करती है नाश अंतर तम में दीप सम वाणी करे प्रकाश पंथ आप का अमर है और अमर है धाम ग्रंथ आप का अमर है धन गुर्टियू राम अमरा पुर्वानी दो ब्रह्म दर्शनी जान कविता चंद दोहा वली पांच रतन प्रधान पांच रतन मिलकर बना ग्रंथ प्रेम प्रकाश पठन मनन से होता है पंच कलेश विलाश सत्नाम चाकी प्रेम प्रकाश ग्रंथ की अमर्थ मई महमा मई आनंद मई करणा वर्षनी ब्रह्म अमर्थ वर्षनी अंतर दृष्टी उनमेशनी सर्व व्याधी विनाशनी भाव पाश विमोचनी प्रेम प्रकाश ग्रंथ में शिंधी अमरा पुरवानी भजन ब्रह्म दर्षनी कवितावली चंदावली और दौवली पांच रतन है और इनका अनुवाद सरल अर्थ भाव अर्थ इस श्रंखला में किया जा रहा है तो प्रेमी गण उस वाणी का अर्थ समझ कर वास्तविक सुख और आनंद की प्राप्ति करे अनंद अधुपद रहस्य से भरी वही गुरु माराजी की वाणी है कहीं पे सरल है तो कहीं पे उलट बासियां रहस्यमई वचन इस वाणी में भरे वे हैं तो उनका भावार्थ इस श्रंखला के द्वारा प्रस्तत किया जा रहा है पढ़के समझ के मनन करके उनका लाब प्राप्त करके अपने जीवन को हम सफल बनाए